Good morning friends, GNM second year का मेडिकल सर्जिकल फर्स्ट का फार्माकोलॉजी का मैं अगले टॉपिक स्टार्ट कर रहा हूँ, डोपामिन। डोपामिन का क्या फार्माकोलॉजिकल यूज होता है? डोपामिन एक ऐसी ड्रग है जिसका प्रयोग हम लोग रीनल फेल्योर, मतलब कि आपको किडनी संबंधित, यूरिन संबंधित कोई समस्या है तो ऐसी परिस्थिति में डोपामिन का प्रयोग किया जाता है। आपको ओपन हार्ट सर्जरी करना है तो ऐसी स्थिति में आपको डोपामिन का प्रयोग किया जाता है। आपको हृदय में किसी प्रकार के विशेष विकृति है तो ऐस-, उसी स्थिति में डोपामिन का प्रयोग किया जाता है इलाज के लिए। मायोकार्डियल रोधगलन के कारण, मायोकार्डियल में मतलब हार्ट में किसी प्रकार का यदि ब्लॉकेज आता है जिसके चलते आपको शॉक की समस्या होती है तो ऐसी स्थिति में आपको डोपामिन का प्रयोग किया जाता है, डोपामिन का यूज किया जाता है उपचार के लिए। ये क्या करता है कि हार्ट सिस्टम में जो कार्डियक आउटपुट हो-, पुट होता है, सिस्टेमिक वेस्कुलर रेजिस्टेंस को बढ़ाता है। इसका, इस दवा का प्रयोग कब कब नहीं करना चाहिए। इस दवा का प्रयोग यदि आप गर्भवती अवस्था में स्तनपान करा रही हैं तो ऐसी स्थिति में डोपामिन का प्रयोग नहीं करना चाहिए। यदि आपको किसी तत्व के साथ एलर्जी है तो ऐसी स्थिति में आपको डॉक्टरी सलाह के बाद ही प्रयोग करना चाहिए। आपको यदि ब्लड प्रेशर डाउन रहता है तो ऐसी परिस्थिति में आपको नहीं करना चाहिए। हार्ट फेलियर है तो ऐसी स्थिति में आपको नहीं करना चाहिए। मायोकार्डियल इन्फेक्शन है तो ऐसी स्थिति में आपको जब भी दवा लेना है डॉक्टरी सलाह से लेना है। रीनल फेलियर होता है तो ऐसी परिस्थिति में आपको डॉक्टरी प्रिस्क्रिप्शन के बाद ही दवा का प्रयोग करनी चाहिए। डोपामिन एक ऐसी ड्रग है जो कि एक प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है, इसको जब भी लेना चाहिए तो डॉक्टरी प्रिस्क्रिप्शन के बाद ही यूज करना चाहिए। विदाउट डॉक्टरी प्रिस्क्रिप्शन का ये सब ड्रग नहीं यूज करना चाहिए, क्योंकि ये स्पेशल रोग के लिए होता है। जैसे आपको रीनल फेलियर हुआ, मायोकार्डियल इन्फेक्शन हुआ, ब्लड प्रेशर हुआ, हार्ट फेलियर हुआ, वैसी स्थिति में इसका ओपन हार्ट सर्जरी हुआ, ऐसी स्थिति में इसका प्रयोग किया जाता है। इसका क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकता है यदि आप इसको ले, लेते हैं तो आपको सर दर्द की समस्या हो सकती है, उल्टी हो सकती है, आपको नौजिया हो सकता है, घबराहट हो सकता है, हाइपोटेंशन की शिकायत हो सकता है और पॉलीयूरिया हो सकता है, मतलब बहुत ज़्यादा आपको <clears throat> urine output की समस्या, मतलब बार-बार आपको पेशाब लगने की समस्या आ सकती है। इसलिए जब भी इस दवा को लेना चाहिए डोपामिन को तो आपको डॉक्टरी सलाह के हिसाब से ही लेना चाहिए और डॉक्टरी प्रिस्क्रिप्शन के अंदर ही लेना चाहिए और डॉक्टर के देख रेख में ही इसका प्रयोग करना चाहिए। विदाउट डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन का इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। Thank you.